Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सिंपल ब्लाउज़ की कटिंग सीखने वाले हैं। अगर आपने आज तक कोई भी ब्लाउज़ नहीं बनाया है तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ में सिंपल ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग सीख जाओगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह की इस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा टुकड़ियाँ चल रही हैं ब्लाउज़ की। तो इसको सबसे पहले हमको पीछे साइड लगाना होगा और स्लीव्स में लगाना होगा। तो कैसे लगाएंगे, एक साइड हमारा ये है तो इसको हम पीछे साइड लगाएंगे जो जुड़ा हुआ है, ठीक है। और ये जो नीचे साइड है हम उसको स्लीव्स में लगाएंगे। तो स्लीव्स में लगाने के लिए इसको हम सबसे पहले कट कर लेंगे। इसको कट करने के बाद हम अपने स्लीव्स में इनको जोड़ लेंगे। तो इसको मैं कट कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने इसको कट कर लिया है, आप देख सकते हो। इसको कट करने के बाद अब हम अपने ब्लाउज़ की नाप लगाएंगे। तो जितनी भी तैयार लेंथ चाहिए हमको ब्लाउज़ की, उसमें से हम एक इंच प्लस करके लेंगे। तो ये हमारा बैक पार्ट है, इसलिए हम एक इंच प्लस करके ले रहे हैं। और फ्रंट पार्ट में हमको बैक पार्ट वाले से डेढ़ इंच प्लस करके लेना होता है। तो फ्रेंड्स, आगे साइड भी हमको ऐसे निशान लगा लेना है, यानी कि फ्रंट पार्ट में इस तरह से निशान लगाने के बाद ऐसे फोल्ड करना है। ये मैंने फोल्ड कर लिया है और फोल्ड करने के बाद हमको कपड़े के बंद भाग की तरफ से अपने गले के लिए निशान लगाना होता है इस तरह से। तो गले के लिए निशान हम ढाई इंच पर लगाते हैं। यहाँ से बिल्कुल कपड़े के पास से ढाई इंच पर निशान लगाया। और गले की लेंथ आप अपने अनुसार रखिए, जितनी भी आपको तैयार लेंथ चाहिए गले की उसमें से हाफ इंच प्लस करके लेना। तो इस तरह से हमको ऐसे निशान लगा लेना है। ये निशान लगाने के बाद इस तरह नीचे एक बॉक्स टाइप बना लेना है और इसमें आप कोई भी शेप दे सकते हो। तो मैंने गोल गला बनाया है। अब हम क्या करेंगे, इधर साइड शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे। तो शोल्डर हमको लेना होता है कपड़े के बंद भाग से पाँच इंच। अब हम नीचे की साइड आर्म होल के लिए निशान लगाएंगे। तो आर्म होल हमको लेना है साढ़े छः इंच। ये हमने साढ़े छः इंच ले लिया। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, इधर चेस्ट का चौथा भाग निकालेंगे और वहाँ पे मार्क करेंगे और जहाँ पे हमारी आर्म होल आई थी यहाँ तक हम लाइन मिला देंगे, ठीक है। अब हम दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के कपड़े के लिए। आप दो इंच या तीन इंच ले सकते हो कपड़े के अनुसार। इसके बाद अब हम बिल्कुल सेंटर पर आर्म होल पर गोलाई देंगे इस तरह से।
ये गोलाई देने के बाद हाफ इंच हमको अंदर साइड डाउन करना होता है फ्रंट पार्ट में। ये हम सिर्फ फ्रंट पार्ट में कट करेंगे। ये हमने निशान चेस्ट का भी लगा लिया है। अब नीचे साइड हमें कमर का निशान लगाना होगा। तो कमर का हमने निशान लगाया, चौथा भाग निकाल के उसमें से दो इंच हमने प्लस किया। अब ऊपर वाले चेस्ट के जो हमने निशान लगाया, नीचे का कमर का सेम ऐसे हमको निशान मिला देना है। इसके बाद अब हमको शोल्डर डाउन करना होता है। तो शोल्डर हम हाफ इंच डाउन करते हैं। गले की तरफ अगर हमको दोनों गले लेंथ में लेना है तो फिर हम गले की तरफ करेंगे। अगर हमारे गले यानी कि केवल बैक पार्ट का लेंथ में है और फ्रंट पार्ट का लेंथ में है तो फिर हम गले के साइड, वरना हम आर्म होल के साइड लेंगे, ठीक है। अब हम इधर नौ इंच पर निशान लगाएंगे शोल्डर से ये बस पॉइंट के लिए। नौ इंच पर निशान लगाने के बाद इधर से बिल्कुल हमको डेढ़ इंच जो हमने निशान लगाया है, डेढ़ इंच छोड़ते हुए इस तरह से टक्स के लिए निशान लगाना है। तो ये हमारे चार टक्स बनते हैं, एक हमारे काज पट्टी की तरफ और नीचे साइड एक, और एक हमारा जो फिटिंग्स होता है उधर की साइड बनेगा। तो हमें चारों साइड ही डेढ़ डेढ़ इंच ही छोड़ना होता है और चारों तरफ हम डेढ़ इंच छोड़ के इस तरह से टक्स के लिए निशान लगा लेंगे। और हाफ इंच यानी कि ये हमें प्लेट डालनी होती है हाफ इंच का कपड़ा लेके। हाफ इंच हमारा पूरा रहेगा, इधर से उधर से दोनों मिला के ये हमारा पूरा हाफ इंच है। इतना ही हमको चारों में ही सिलाई लगानी है। आप चाहो तो निशान लगा सकते हो, चाहो तो नहीं। इस तरह से हमको कट कर लेना है जिस तरह से हमने निशान लगाया था। ये कट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इधर से हमारी स्लीव्स निकल आएगी। इधर से अगर आपको नीचे फोल्ड करके पलटना हो तो निकल आएगा। और ये हमारा जो गले का कपड़ा है यहाँ से हमारी पाइपिंग के लिए कपड़ा निकल आएगा। अब हम क्या करेंगे, बैक पार्ट को निकाल देंगे। फ्रंट पार्ट ये है हमारा। अब ये जो हमने शोल्डर हाफ इंच डाउन किया था तो ये सिर्फ हम फ्रंट पार्ट में कट करेंगे, बैक पार्ट में नहीं कट करेंगे। इसको मैंने कट कर लिया है। अब हमने ये जो टक्स लगाए हैं इनको थोड़ा सा डार्क कर लेंगे। इस तरह से पलट के रखेंगे कपड़े को और इसमें छाप लगा लेंगे सेम वैसे ही, और फिर हम चौक से डार्क कर लेंगे। अब बीच का भी हम इसको कट कर लेंगे। अगर आपको बैक पार्ट की लेंथ अगर गले की ज़्यादा रखनी है तो फिर आप अब कट कर सकते हो, लेकिन मुझे इतनी ही रखनी है। और इसके बाद अब हम टक्स के लिए निशान लगाएंगे तो कपड़े के बंद भाग से चार इंच पर निशान लगाएंगे और ऊपर की तरफ भी हम चार इंच पर ही निशान लगाएंगे। इस तरह से दोनों साइड हमको लगा लेना है। तो ये हमारे फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हमको पाइपिंग लगाने के लिए और एक पट्टी चाहिए। तो ये जो हमारे गले के पास से निकली है इस तरह से हमको निशान लगा लेना है और इसकी भी कटिंग कर लेनी है। तो मैं कट कर लेती हूँ।
तो फ्रेंड्स, ये हमारी पट्टियाँ भी कट के कंप्लीट हो गई हैं। अब हम स्लीव्स कट करेंगे। तो ये जो हमारा साइड से कपड़ा निकला हुआ था वहीं से हम स्लीव्स कट कर रहे हैं। तो इधर से ये जो हमारा कपड़ा है उसको हम बिल्कुल सीधे साइड रखेंगे, ठीक है। पीछे साइड हमारा उल्टा है और आगे साइड सीधा है, यानी कि ये दोनों हम सीधे में सीधा मिला के रखेंगे और इस तरह से बिल्कुल फोल्ड कर लेंगे। अब फोल्ड करने के बाद कपड़े के बंद भाग की तरफ से हम अपनी स्लीव्स की लेंथ लेंगे, उसमें से एक इंच प्लस करके लेंगे। इस तरह से निशान लगाएंगे और अगर आगे का हमारा छोटा बड़ा कपड़ा है तो इधर भी निशान लगा देंगे। इसके बाद हम अपनी स्लीव्स का लंबाई लेंगे। लंबाई लेने के बाद अब हम इधर आर्म होल की तरफ निशान लगाएंगे, यानी कि इधर हमें आर्म होल के निशान लगाना होता है। तो यहाँ पे जितना हमारा चेस्ट है उसका हम चौथा भाग लेंगे और इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से एक बॉक्स बनाने के बाद अब हम क्या करेंगे, इधर से बिल्कुल कोने से यहाँ पे साढ़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने साढ़े तीन इंच पर निशान लगाया और ये निशान से ऊपर वाले निशान से बिल्कुल लाइन ड्रॉ कर लेंगे तिरछी इस तरह से। इस तरह से हमने लाइन ड्रॉ कर ली। इसके बाद बॉटम का निशान लगाएंगे, जितना भी हमारा बॉटम है और उसमें से आप कपड़े के अनुसार डेढ़ इंच या दो इंच आप प्लस कर सकते हो। मैंने डेढ़ इंच प्लस किया है। इस तरह से हमको ये निशान मिला देना है। अब हम यहाँ पे इस आकार का शेप देंगे, यानी कि स्लीव्स का शेप देंगे। तो इस तरह से हमको स्लीव्स का शेप देना होता है। ये शेप देने के बाद अब हम सेम ऐसे ही जितना हमने निशान लगाया सेम वैसे ही कट कर लेंगे। तो ये हमारी कटिंग कंप्लीट हो गई है स्लीव्स की। और ये जो हमने पहले कट किया था इसको इस तरह से लगाएंगे। ये हमारे पूरे ब्लाउज़ की कटिंग कंप्लीट हो गई है। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स, इसकी सिलाई की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसके बाद हम लोग इसकी स्टिचिंग भी सीखने वाले हैं। थैंक.